Hello friends, good evening. आपका हार्दिक स्वागत है मेरे इस न्यू Creative-AK चैनल पर। इस वीडियो में आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर व्हाट्सएप में किसी ने आपका मैसेज रीड करने से पहले ही डिलीट कर दिया है तो आप उसको रिकवर करके उसको देख सकते हैं। अगर किसी ने फ़ोटो डिलीट कर दिया है, अगर वीडियो डिलीट कर दिया है, स्टेटस डिलीट कर दिया है, तो उसमें मैं एप्लीकेशन मैं आपको एप्लीकेशन दूंगा, इसके ज़रिए आपको वो सब कुछ दिखाई देगा। तो उस एप्लीकेशन का नाम है व्यू deleted message. आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा और उसके बाद सर्च करना है कि view deleted message and photo recovery. तो उस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर देना है और मैंने ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करके रखा है और उसको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद उसमें थोड़ा-थोड़ा सेटिंग करना रहेगा, जैसे कि आपको कौन सी एप्लीकेशन का, मैसेजेस है जो वो रीड करना है तो उसमें एक्सेप्ट करना है, कौन से कौन सी एप्लीकेशन रहेगी जिसका जिसमें मैसेज आता है, तो उसमें व्हाट्सअप इनेबल कर दूंगा। अगर टेलीग्राम में आपका मैसेज आता है तो उसको भी आप ओके कर दीजिए। अगर और कोई एप्लीकेशंस है आपकी जिसमें मैसेज आते हैं, मतलब फेसबुक हो सकता है, ट्विटर हो सकता है, वो सब उसमें ओके कर देना है और ऐड कर देना है और एप्लीकेशन को अलाउ कर देना है। सेटिंग में जाके नोटिफिकेशन एक्सेस जो है आपका एक्सेस करता है नोटिफिकेशन, उसके बाद आपको वो रीड करने देगा। तो मैंने व्यू deleted message को इनेबल कर दिया है, आप भी इनेबल कर दीजिए। और ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है। अब ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया है। अब हम मैं आपको एक एग्जांपल करके दूंगा। ये मेरा पहला व्हाट्सएप है और मैं पहले नाम सर्च कर लेता हूँ। ये रहा मेरा दूसरा अकाउंट। अब मैं इसमें हाई लिखूँगा। मेरे दूसरे व्हाट्सएप पे में आ गया है मैसेजेस, आ गया मैसेज। अब मैं इसमें से एक मैसेज सेंड करता हूँ जो मैं सामने वाले को रीड करने नहीं दूंगा, मतलब यू आर नॉट बेस्ट, ये मैंने लिख दिया है और सेंड कर दिया है। और वहाँ उसने अभी तक देखा नहीं है, मतलब वो कुछ काम कर रहा है तो उसने अभी तक रीड नहीं किया, तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट और डिलीट फॉर एवरीवन, उसमें क्लिक कर देना है। अगर आप डिलीट कर देंगे तो उस पर आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि किसी ने आपको मैसेज करके उसको डिलीट कर दिया है। तो जब मैं आ, पहले व्हाट्सएप में जाऊंगा तो उसमें कुछ दिखाएगा नहीं, दिस मैसेज वॉज डिलीटेड दिखाएगा। तो इस मैसेज को आपको रीड करना है तो वो एप्लीकेशन में जाना पड़ेगा, मैसेज डिलीट मैसेजेस, उसमें जाके वो आपको सा-, सामने से बता देगा ये है मेरा नाम जिसमें से मैसेज आया था, तो उसमें क्लिक करना रहेगा। तो आपको यहाँ दिखेगा यू आर नॉट बेस्ट। तो ये जो उसमें साइन दिखा गया है ये न्यू deleted मैसेजेस, तो यू आर नॉट बेस्ट ये मैसेज उसने लिख के सेंड करके उसको डिलीट कर दिया है। तो आप ऐसे तरीके से वो आपको मैसेजेस रीड कर सकते हो। तो ये एप्लीकेशन बहुत अच्छी है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आप किसी गर्लफ्रेंड के साथ बात करते हो तो अगर उसने कुछ अच्छा नहीं बोला और आपको रीड करना भूल गए तो उसके ये एप्लीकेशन के ज़रिए आप देख सकते हैं कि उसने क्या डिलीट किया। तो इस वीडियो में सिर्फ ये तरीका ही है deleted मैसेजेस देखने के लिए। तो अगर इस वीडियो को पसंद आया तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट्स अगर करना चाहते हो तो कर दीजिए। कुछ आपको नहीं आता हो समझ में तो मुझे मैसेज कर सकते हैं। और thank you for watching my videos.